हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं आपका दोस्त जुगल किशोर स्वामी आपके बीच में उपस्थित हूँ। आज का वीडियो लेक्चर है हम शुरू कर रहे हैं। तो हमने लास्ट वीडियो के अंदर जो रुपए वाले हैं उसका एक एक क्वेश्चन किया था, उसी पार्ट को हम आगे बढ़ाते हैं। जो सिक्के दिए हुए होते हैं उसी में हम आगे। तो देखिए दोस्तों, अपना आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। ये बोला गया है कि एक बैग है और एक बैग के अंदर छः सौ नब्बे रुपये हैं। कितना रुपये दोस्तों? छः सौ नब्बे रुपये हैं। और इसमें बीस पैसे, पच्चीस पैसे एवं पचास पैसे के सिक्के हैं। सिक्कों के रूप में है, सिक्कों के रूप में है। तो इनकी संख्याओं का अनुपात यहाँ लिख देता हूँ, इनकी संख्याओं का अनुपात दे रखा है। संख्याओं का अनुपात क्या दे रखा है? पाँच अनुपात सात अनुपात छः हो तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या। तो इस क्वेश्चन को किस प्रकार करेंगे? तो सबसे पहले तो आप क्वेश्चन को ध्यान से समझ लीजिए। एक बैग है और उसमें टोटल कितने रुपए? छः सौ नब्बे रुपये हैं। और इस बैग के अंदर बीस पैसे, पच्चीस पैसे एवं पचास पैसे के सिक्के भरे हुए हैं। और इन इन सिक्कों का जो संख्याओं का अनुपात है, अब देखो यहाँ रुपए नहीं दिया गया है, रुपए का अनुपात नहीं दिया हुआ है, यहाँ सिक्कों के संख्याओं का अनुपात ये है। तो 25 पैसे के सिक्कों की संख्याएं ज्ञात कीजिए। आपको ध्यान से देखना होगा कि सबसे पहले यहाँ पे लिख देते हैं कि 20 पैसे, 25 पैसे और 50 पैसे।
अब ये रुपए में दिया हुआ तो इस, ये सिक्कों में दिया हुआ तो इसको किसमें चेंज कर देंगे? रुपए में चेंज कर देंगे। तो सबसे पहले तो इसको सिक्कों की संख्या लिख देते हैं, पाँच अनुपात सात अनुपात छः। अब देखो ये क्या बोल रहा है, समझने की कोशिश करना। ये बोल रहा है कि बीस बीस पैसे के पाँच सिक्के हैं, यानी ये क्या बोल रहा है कि बीस बीस पैसे के पाँच सिक्के हैं, पच्चीस पैसे के सात सिक्के हैं और पचास पैसे के कितने सिक्के, छः सिक्के हैं। तो यहाँ से देखिए दोस्तों, अगर बीस पैसे के पाँच सिक्के हैं तो कितने रुपए बन जाएंगे? एक रुपये बन जाएगा। क्यों पाँच का भाग दे दो इसमें, पाँच का भाग क्यों दे रहे हैं? क्योंकि बीस, एक रुपये में बीस बीस पैसे के सिक्के बनाएंगे तो पाँच बनेंगे। यहाँ एक रुपये में पच्चीस पैसे के सिक्के कितने आ जाएंगे? चार आ जाएंगे। तो इसमें क्या करेंगे, चार का भाग देंगे साथ में। तो ये एक बार गया और फिर कितना आया यहाँ पर देखो, एक बार जाने के बाद तीन और ये कितना आया सात चौक अट्ठाईस, फिर पाँच आ जाएगा। इसके बाद पचास पैसे में, तो एक रुपये में पचास पचास पैसे के कितने सिक्के हो सकते हैं? दो सिक्के हो सकते हैं। तो यहाँ दो का भाग दिया तो ये कितना आ गया दोस्तों, तीन आ गया। अब ये भी अपने पास रुपए में चेंज हो गया और ये भी, ये सिक्कों में था तो अब किस में चेंज हो गया, रुपए में चेंज हो गया। और जो टोटल दिया हुआ है वो भी किसमें दिया हुआ है, रुपए में दिया हुआ है। अब देखो एक रुपये प्लस एक पॉइंट सात पाँच प्लस तीन, देखो एक, एक पॉइंट सात पाँच तीन बराबर कितना आएगा, इसके बराबर छः सौ नब्बे रुपये हैं। अब सबसे पहले इसका योग कीजिए, देखो तीन और एक चार और एक पाँच, पाँच पॉइंट सात पाँच आ गया ये। पाँच पॉइंट सात पाँच है वो छः सौ नब्बे के बराबर है, तो एक है वो किसके बराबर होगा, छः सौ नब्बे बट्टे कितना आ जाएगा, पाँच पॉइंट सात पाँच। पॉइंट हटा देंगे यहाँ, तो यहाँ इंटू में कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। इंटू में हंड्रेड आ गया दोस्तों, सौ आ गया। तो अपने को किसका चाहिए, पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या। तो पच्चीस पैसे के सिक्काओं का, सिक्कों का अनुपात कितना है, सात सिक्कों का। तो यहाँ सिक्कों का अनुपात है, रुपए चाहिए तो यहाँ से मल्टीप्लाई करते हैं, तो यहाँ रुपए चाहिए, सिक्के चाहिए तो सात से मल्टीप्लाई कर देंगे। सात से मल्टी पच्चीस के पहाड़े से ये करता है, देखो दो बार गया और फिर तीन बार गया, यहाँ पे कितनी बार गया, चार बार गया, इससे ये कट गया तीन बार, ये तीस हो गया, तीस का पहाड़ा बोलेंगे चार बार कितना आएगा, एक सौ बीस, एक सौ बीस का पहाड़ा सात बार बोलेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ सौ चालीस सिक्के आ गए। यही अपना आंसर है।
बिल्कुल इजी सा पार्ट है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद मैं एक बार आपको वापस बताता हूँ, फिर अपने नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए दोस्तों, अपने को ये बोला गया है एक बैग है और उस बैग में कितने रुपए, छः सौ नब्बे रुपये हैं और इसमें बीस पैसे, पच्चीस पैसे, पचास पैसे के सिक्कों के रूप में है। इनकी संख्याओं का अनुपात है वो है पाँच अनुपात सात अनुपात छः है और पच्चीस पैसे के सिक्काओं, सिक्कों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब यहाँ से देखिए दोस्तों, ये संख्याओं का अनुपात है, सिक्कों की संख्याओं का अनुपात, तो यहाँ आपने संख्याओं का इसका अनुपात लिख दिया। अब ये रुपए में दिया हुआ है छह सौ नब्बे और अनुपात है वो सिक्कों में दिया हुआ है, तो हमने क्या किया कि इसको जो सिक्कों की संख्या है उसको रुपए में चेंज कर दिया और फिर इसका योग कर दिया। पाँच पॉइंट सात पाँच आया, वो किसके बराबर है, छह सौ नब्बे के बराबर है। एक है वो किसके, छह सौ नब्बे बट्टे पाँच पॉइंट सात पाँच, पॉइंट हटाया तो ऊपर कितना आ गया सौ, और अपने को पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या चाहिए थी तो इसका जो अनुपात था वो सात था, तो सात से हमने क्या कर दिया, मल्टीप्लाई। ये पच्चीस के पहाड़े से काटेंगे तो तेईस आएगा, यहाँ चार आएगा, तेईस का पहाड़ा छः सौ नब्बे में देंगे, छः सौ नब्बे में भाग देंगे तीस आएगा, इसका मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया, आठ सौ चालीस आ गया। ये था दोस्तों अपना आज का फर्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद हम इसका नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, इसी टाइप के क्वेश्चन है। फिर हम एलिगेशन मिश्रण वाले क्वेश्चन करेंगे और फिर हम एज वाले क्वेश्चन करेंगे, फिर अपना एक नया लेसन है वो स्टार्ट करेंगे। तो देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि एक बैग में कुल 420 सिक्के हैं दोस्तों। अब देखना यहाँ से उस क्वेश्चन में इस क्वेश्चन में अंतर भी है। एक बैग में 420 सिक्के हैं, वहां क्या था छह सौ नब्बे रुपये था और यहाँ क्या है सिक्कों की संख्याएं हैं। फिर ये बोला गया है कि 20 पैसे इनके मानों का अनुपात है। देखो 20 पैसे, 50 पैसे तथा एक रुपये के मानों का अनुपात, मानों का अनुपात दे रखा है सात अनुपात ग्यारह अनुपात कितना दे रखा है? तेरह। हो तो पचास पैसे के सिक्के चाहिए अपने, पचास पैसे के सिक्के चाहिए। लास्ट वाले क्वेश्चन में और इस क्वेश्चन में देखिए दोस्तों अंतर क्या है, और फिर हम इस क्वेश्चन को करेंगे। देखो लास्ट वाले क्वेश्चन में एक बैग में छह सौ नब्बे रुपये दिए हुए थे और यहाँ क्या दिया हुआ है, चार सौ बीस सिक्के दिए हुए। पहला अंतर तो ये है कि वहाँ क्या दिया हुआ था, रुपए दिया हुआ था, यहाँ क्या दिया हुआ, सिक्के। दूसरे में क्या है कि दो सिक्कों का अनुपात, यानी उसमें क्या दिया हुआ, सिक्कों का अनुपात, और यहाँ ये अनुपात सिक्कों का नहीं दिया हुआ है, ये रुपयों का दिया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, देखो सबसे पहले तो वही बीस पैसे, पचास पैसे और क्या जाएगा एक आर एस। इसका कितना है, सात, ग्यारह और तेरह। लास्ट वाले में क्या किया था कि यहाँ सिक्के थे वो किसमें चेंज किए थे, रुपए में, और यहाँ रुपए है वो किसमें चेंज करेंगे, सिक्कों में चेंज करेंगे। क्यों, यहाँ क्या दिया हुआ है, सिक्का दिया हुआ है। अगर यहाँ रुपए दिया होता तो अब तो हम चेंज नहीं करते। तो एक सात रुपए में बीस बीस पैसे के कितने सिक्के हो जाएंगे, देखो एक रुपये में बीस बीस पैसे के पाँच सिक्के होते हैं, तो सात रुपये में कितना हो जाएगा, सात से इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा, सात इंटू क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, यानी कितना आ गया पैंतीस। पचास पैसे के दो होते हैं तो ये कितना आ जाएगा, ग्यारह इंटू दो कितना आ गया, बाईस आ गया। और एक रुपये के कितने होते हैं, एक ही सिक्का होता है, तो ये कितना आ गया, तेरह आ गया। ये क्या आ गई, सिक्कों की संख्या आ गई। अब वही काम अपना, तो इनका योग है वो इसके बराबर आएगा। तो यहाँ क्या है, पैंतीस, बाईस, तेरह है, वो किसके बराबर है, चार सौ बीस के बराबर है। इसका योग कर लेते हैं। देखो ये कितना हो गया तीस, और ये कितना हो गया पैंतीस, और ये कितना हो गया सत्तर, ये चार सौ बीस। सत्तर है वो किसके बराबर है, चार सौ बीस के बराबर है। एक है वो किसके बराबर है, चार सौ बीस बट्टे कितना आ गया, सात, सत्तर आ गया। अपने को मान किसका चाहिए, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, तो पचास पैसे के सिक्के का अनुपात कितना है बाईस, तो इसे किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, बाईस से। इससे यहाँ पे पहले भाग देंगे, एक जीरो से एक जीरो, यहाँ कितना आ गया छः, और यहाँ बाईस से गुणा कर दिया। बाईस का गुणा करेंगे तो ये कितना आ जाएगा एक सौ बत्तीस, क्या आ गए सिक्के आ गए।
तो इस, इसका जो आंसर है वो कितने आ गए, एक सौ बत्तीस सिक्के आ गए दोस्तों। ये बहुत ही इजी से क्वेश्चन है और आप आसानी से इसको कर भी सकते हो, लेकिन थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा और थोड़ा सा अगर आपने ध्यान दे दिया तो ये क्वेश्चन आराम से हो जाएगा दोस्तों। तो इसका आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो समझ में आ रहा है तो आप इस चैनल को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके बताना कि कैसे लग रहा है आपको वीडियो में। आपके कोई क्वेश्चन हो तो उसको भी आप कमेंट में बताना और आप अपने दोस्तों को भी इस प्लेटफॉर्म पे लेके आना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से करवाना दोस्तों। फिर देखिए दोस्तों, इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि दो व्यक्ति हैं और दो व्यक्ति ए और बी की आय, दो व्यक्ति दो व्यक्तियों ए व बी की आय, ए व बी की आय हैं का अनुपात पाँच अनुपात नौ अनुपात चार है। फिर आगे बोल रहा है इसकी खर्चों का अनुपात एवं उनके खर्च का अनुपात दो अनुपात तीन है। यदि ये प्रत्येक पंद्रह सौ रुपये बचाते हैं तो एक ही आय। यदि प्रत्येक क्या है पंद्रह सौ रुपये बचाते हैं तो ए की आय, तो अपने को किसकी आय बतानी है, ए की आय बतानी है दोस्तों।
सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, इसको जिस प्रॉपर तरीके से हमें ये क्वेश्चन करना है उसी मेथड से हम क्वेश्चन को करेंगे। फिर आपको एक मेथड और भी बताया जाएगा, वो मेथड आपको सब क्वेश्चनों में नहीं लगता है। ये क्वेश्चन क्या है, दो व्यक्ति है ए और बी की आय का अनुपात ये है और उनके खर्चों का अनुपात जो खर्च कर देते हैं वो ही है, और दोनों कितने रुपए बचाते हैं, पंद्रह सौ रुपये बचाते हैं। तो एक ही आय, तो देखिए आय में से आय माइनस बचत कर दे तो ये क्या आ जाता है, खर्च आ जाता है दोस्तों, आ जाता है ना। तो हमने ये किया है कि आय में से बचत को माइनस करेंगे तो अपना खर्च आ जाएगा, खर्च और ये अपना दिया हुआ है। देखो आय कितनी दे रखी है, थ्री एक्स आ गया, इसमें से कितना माइनस करेंगे, पंद्रह सौ। फिर देखो आय कितनी दे रखी है, फोर एक्स दे रखी है, और यहाँ कितना दे रखा है, पंद्रह सौ। भी प्रत्येक व्यक्ति है वो पंद्रह सौ रुपये बचाता है, और ये कितना दे रखा है, दो अनुपात तीन। अब इसका क्या कर देते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई, तिरछा गुणा कर देते हैं। ये कितना आ गया दोस्तों, नाइन एक्स। देखो तीन का गुणा तीन एक्स से करेंगे, और ये कितना आ गया, पैंतालीस सौ आ गया। ये कितना आ गया, आठ एक्स आ गया, और ये कितना आ गया, तीन हजार आ गया। आठ एक्स इधर जाएगा, ये कितना आ गया, nine x minus eight x. ये फोर फाइव हंड्रेड है वो इधर जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और माइनस में कितना आ जाएगा, थ्री थाउजेंड आ जाएगा। एक्स का मान कितना आ गया दोस्तों, पंद्रह सौ रुपये आ गया। आ गया नहीं आ गया? अगर एक्स का मान पंद्रह सौ रुपये आ गया तो अपने को तो एक ही आय चाहिए, और एक ही आय हमने कितनी मान रखी है, थ्री एक्स। तो यहाँ कितना थ्री इंटू कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ, ये कितना आ जाएगा, पैंतालीस सौ आ जाएगा दोस्तों। अब दोस्तों आपकी एक बात दिमाग में आती है कि सर अगर इस क्वेश्चन को हम इतना ना करें तो भी आ जाता है। देखो तीन माइनस दो, यानी आप क्या करना चाहते हो कि यहाँ क्या है आय और ये क्या है खर्च। तो आप ये करना चाहते हो कि तीन में से दो घटाएंगे तो बचत आएगी, यानी एक के बराबर कितना आ रहा है, पंद्रह सौ आ रहा है। यहाँ से भी चार में से तीन घटाओगे तो भी बचत कितनी आएगी, पंद्रह सौ आएगी। एक के बराबर कितने आएगी, पंद्रह सौ। तो आप कहोगे सर यहाँ तीन से डायरेक्ट भी मल्टीप्लाई कर सकते थे। हाँ, कुछ स्पेशल क्वेश्चन होते हैं उसमें ये लग जाता है, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं जिसमें ये प्रॉपर्टी है जो लगती नहीं है, तब हमें यही प्रॉपर मेथड है वही काम में लेना पड़ता है। तो दोस्तों वो मेथड है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करना, share करना, कमेंट करना और subscribe करना मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।